दोस्तों, आज हम चॉकलेट की पैकिंग करेंगे। चॉकलेट की पैकिंग करते वक्त किन छोटी छोटी बातों का हमें ध्यान रखना होता है, वो मैंने आपके साथ इस वीडियो में डिटेल में शेयर की है। तो आप पूरे वीडियो में बने रहें। इस वीडियो से आपको चॉकलेट पैकिंग में बहुत सारी हेल्प मिलेगी और आपके बहुत सारे डाउट भी क्लियर होंगे। अगर आपको मेरी बात पे यकीन ना हो तो पूरा वीडियो देखिए।
हेलो दोस्तों, Triveni's Paakshala में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, अगर आपको आज की रेसिपी पसंद आई हो तो इसे लाइक करना ना भूलें। साथ ही में चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिए और बेल आइकन को भी दबा दीजिए, जिससे हमारे आने वाले हर नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए। ज़्यादा से ज़्यादा चैनल के बारे में फैमिली और फ्रेंड्स में शेयर कीजिए। तो चलिए आगे बढ़ते हैं आज की इस रेसिपी की तरफ।
तो दोस्तों, यहाँ पर chocolates मैंने पहले ही रेडी कर दी हैं और chocolates को कैसे तैयार करना है, कैसे मेल्ट करना है और किस तरीके से बनाना है, इसका मैंने वीडियो ऑलरेडी अपलोड किया है। अगर आपने अब तक नहीं देखा है तो आप एक बार उसे चेक करके बढ़िया सी चॉकलेट बहुत ही आसानी से तैयार कर सकते हो और जितनी भी क्वांटिटी में आपको रेडी करनी है आप बहुत ही ईजीली कर लेंगे। नेक्स्ट यहाँ पर हमें चाहिए पैकिंग के मटेरियल्स। तो मैंने यहाँ पर कुछ कलरफुल रैपर्स लिए हैं, साथ ही में मेटल स्ट्रिंग्स ली हैं जो कि फ्लेक्सिबल होती हैं और इसके अलावा बटर पेपर और फॉइल पेपर लिया है। दोस्तों, ये सभी चीज़ें चॉकलेट पैकिंग के लिए बहुत ही बेसिक हैं। आपको ये सभी चीज़ें उन शॉप्स पर मिलेंगी जहाँ पर बेकिंग से रिलेटेड प्रोडक्ट मिलते हैं, रॉ मटेरियल्स मिलते हैं, या फिर आप इन्हें ऑनलाइन भी मंगवा सकते हैं। अगर आप गाँव में हैं तो आप किसी सिटी में किसी बेकरी रॉ मटेरियल शॉप से कांटेक्ट करके कुरियर के थ्रू भी अपने घर ये सामान घर बैठे मंगवा सकते हैं और अपना व्यापार शुरू कर सकते हैं। तो दोस्तों, अब यहाँ पर बात आती है कि चॉकलेट को पैकिंग कब करना है। जब आप इसे मोल्ड से निकाल लेते हैं तो तुरंत बाद ही आप इसकी पैकिंग मत कीजिए। ये मैं अपने ओन एक्सपीरियंस के साथ कह रही हूँ, क्योंकि दोस्तों जब हम इसे डीमोल्ड करते हैं तो इतनी देर तक तो ये मोल्ड के अंदर कवर रहती है और जैसे ही बाहर के टेम्परेचर पे आती है तो इसमें नमी आना शुरू हो जाती है। कई बार इसका कलर डल हो जाता है, ये हार्ड हो जाती है, इसके ऊपर स्पॉट्स आ जाते हैं, कई सारी छोटी छोटी दिक्कतें हमें आती हैं। तो शुरुआत में कई लोगों को पता नहीं होता और फिर चॉकलेट में फिनिशिंग नहीं दिखती। तो आप इन्हें मोल्ड से निकालिए, चार से पाँच घंटे तक आप इन्हें रूम टेम्परेचर पर खुला छोड़ दीजिए। इससे ये chocolates रूम टेम्परेचर के साथ चार पाँच घंटों में अच्छे से सेटल हो जाएंगी। उसके बाद आप इनकी पैकिंग शुरू कीजिए। अगर टेम्परेचर 24 डिग्री से कम है तब तो आप इसे रूम टेम्परेचर पर ऐसे ही छोड़ सकते हैं, लेकिन अगर 24 डिग्री से ज़्यादा है, गर्मी ज़्यादा है, तो आप इसे एसी रूम में रख दें, जिससे क्या होना कि ये चॉकलेट मेल्ट नहीं हो, एकदम से गर्मी के कांटेक्ट में नहीं आए। चार पाँच घंटे सेटल हो जाएंगी, उसके बाद आप इन्हें आसानी से पैक कर सकते हैं। दोस्तों, ये बहुत ही ख़ास टिप है जो आपको हो सकता है बहुत ही हेल्प करे, क्योंकि अक्सर लोगों की काफ़ी कंप्लेंट्स रहती है मॉइस्चर को लेकर और पानी को लेकर। ये सभी इन्हीं कारणों से होता है, क्योंकि शुरुआत में मुझे भी इस तरीके की दिक्कतें आई, लेकिन फिर धीरे-धीरे पता चला कि इस तरीके से काम करने से बहुत ही आसानी होती है। तो नेक्स्ट यहाँ पर मैंने एक रैपिंग पेपर ले लिया और उसके ऊपर रख दी है चॉकलेट। दोस्तों, हाथों में ग्लव्स पहनना बिल्कुल ना भूलें। अब आपको दोनों ऑपोजिट कॉर्नर्स इस रैपर के मिला लेने हैं। तो अच्छे से आप इसको उंगलियों में पकड़ लीजिए, अच्छी सी पकड़ बनाइए एकदम टाइट से। जब आप एकदम टाइट से इसमें पकड़ बना लें तब आप इसे एक ट्विस्ट दे दीजिए, एक बार इसे घुमा दीजिए इस तरीके से। इससे क्या होगा कि हवा जाने का रास्ता बिल्कुल नहीं रहेगा और पैकिंग जो है एकदम टाइट होगी। इससे चॉकलेट की शेल्फ लाइफ जो है मेंटेन रहेगी, चॉकलेट डैमेज नहीं होगी और इसकी फिनिशिंग जैसी है वैसी बनी रहेगी। अब आप एक स्ट्रिंग लीजिए और इसे इस तरीके से पूरा राउंड घुमा लीजिए और जहाँ पर इसके दोनों छोर मिल जाएँ वहाँ पर आप अब इसे दो तीन बार ट्विस्ट कर लीजिए। तो ये देखिए एकदम अच्छे से ये लॉक हो गई है। दोस्तों इस पैकिंग को पोटली पैकिंग कहते हैं, जो देखने में बहुत ही अच्छी लगती है और इसे करना भी बहुत ही आसान है। तो बस इस तरीके से आपको पैकिंग करनी है। अगर आप इसका बिजनेस कर रहे हैं और घर में कोई ऐसे मेंबर हैं जो बैठे-बैठे ये काम कर सकते हैं तो आप उन्हें ये काम सिखा दीजिए, उससे आपकी सुविधा बढ़ जाएगी और टाइम भी बच जाएगा। तो इस तरीके से आपको पैकिंग करनी है। अब दोस्तों कई लोगों को दिक्कत है कि ग्लव्स के साथ काम नहीं कर सकते, ग्लव्स पहन के ईजी नहीं लगता है काम करना। तो आप एक काम कीजिए, ग्लव्स पहनकर जितनी भी chocolates आपको पैक करनी है उनके ऊपर आप इस रैपर्स के ऊपर chocolates को रख दीजिए। उसके बाद ग्लव्स उतार कर इस तरीके से पैकिंग कर लीजिए। ये भी एक तरीका है जिससे आप आसानी से काम कर सकते हैं। खुले हाथों से काम करना ईजी रहता है, हम सभी जानते हैं। अब नेक्स्ट यहाँ पर जो मैंने बटर पेपर और फॉइल पेपर लिया था उससे पैकिंग करेंगे। ये भी चॉकलेट पैकिंग के लिए ही आते हैं, इसमें भी आपको कई सारे कलर्स मिल जाते हैं। तो ये ऐसे ही आते हैं, एक बटर पेपर और एक फॉइल पेपर। तो फॉइल पेपर के ऊपर आपको बटर पेपर रखना है, उसके बाद आपको इस पर चॉकलेट रखनी, तो डिज़ाइन वाला पार्ट नीचे और प्लेन वाला पार्ट ऊपर। और इस तरीके से आप बटर पेपर को फोल्ड करेंगे तो जिस शेप में आपने चॉकलेट बनाई है अपने आप ही घुमाते जाएं और इसे पैक कर लें। तो है ना एकदम आसान सा तरीका। तो बस ये पैक हो गई। उसके बाद फॉइल पेपर से करना बहुत ही आसान हो जाएगा। तो इस तरीके से आपको इसे फोल्ड करते हुए पैक कर लेना है। तो जो भी पैकिंग मटेरियल आपके यहाँ मिलता हो आप उसे लेकर चॉकलेट पैकिंग शुरू कर सकते हैं। तो है ना दोस्तों एकदम आसान तरीका, काम भी फिनिशिंग से और चॉकलेट की सेफ्टी भी बढ़ गई, शेप भी मेंटेन रहा। तो इस तरीके से आप इसे पैक कर सकते हैं। तो मैंने यहाँ पर सभी चॉकलेट को पोटली पैकिंग में पैक कर लिया है और आप देख सकते हैं कितनी बढ़िया तरीके से ये पैकिंग दिख रही है। अब दोस्तों ये सारे काम आप अपने घर के लिए तो कर ही सकते हैं, लेकिन आप चाहें तो इसी से अपना बिजनेस भी शुरू कर सकते हैं। दोस्तों इसमें बहुत ज़्यादा इन्वेस्टमेंट भी नहीं है, काम ईजी भी है और साथ ही में बहुत ही ज़्यादा पसंद किया जाने वाला है, क्योंकि chocolates तो सभी को बेहद पसंद होती है। तो आप इसे त्योहारों के सीज़न में या फिर आप इसे किसी इवेंट में, किसी भी जगह पर आप इसे सप्लाई कर सकते हैं। दोस्तों आजकल हर जगह पर chocolates देने का भी रिवाज है, अच्छा भी लगता है क्योंकि ये chocolates कई दिनों तक ख़राब नहीं होती हैं, तो आप इसे आसानी से बहुत दिनों तक स्टोर करके इसका मज़ा ले सकते हैं। इसीलिए चॉकलेट ज़्यादा पसंद आती हैं। दोस्तों मैं सारी बातें एक ही वीडियो में नहीं शेयर कर सकती, वीडियो बहुत ही लंबा हो जाएगा, लेकिन आपको चॉकलेट का बिजनेस करना हो तो उसके लिए आपको बहुत सारे आइडियाज़ चाहिए, जिसके लिए मैं बहुत ही जल्दी आपके लिए बहुत ही इन्फॉर्मेटिव वीडियो लेकर आऊँगी। तो फ़िलहाल के लिए आप इन chocolates को बनाइए और अपने और अपने परिवार के साथ इसका आनंद लें।
दोस्तों, अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो नीचे दिए हुए सब्सक्राइब बटन को दबा दें, साथ ही में बेल आइकन को भी प्रेस कर दें, जिससे हमारी हर नई आने वाली वीडियोस आप सबसे पहले देख सकें। अगर आपको आज की रेसिपी पसंद आई हो तो ढेर सारा लाइक करें, अगर नहीं पसंद आई हो तो डिसलाइक करें। अपने एक्सपीरियंस हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएँ। तो जल्दी ही मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए खाओ पियो और स्वस्थ रहो।